वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram channel ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों मिसलेनियस पापा पीडीएफ इसको हम लोग कवर अप करेंगे। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये study for civil services के थ्रू आपको लोगों के लिए अवेलेबल करवाया गया है। इसमें वो सारे टॉपिक्स कवर अप हो जाएँगे जो यूजुअली आपको एक जगह पर नहीं मिलते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन आपको लेटेस्ट डेटा के साथ में नहीं मिल पाती है। सो Gyan sir की तरफ से बहुत मेहनत करके इन चीज़ों को एक जगह अवेलेबल करवाया गया है। अब इसमें आपको जनगणना 2011 हिंदुस्तान की और उत्तर प्रदेश की, भारत और विश्व में नगरीकरण वन स्थिति रिपोर्ट हिंदुस्तान की 2021 की, उत्तर प्रदेश की वन स्थिति रिपोर्ट 2021 की, कृषि नवीनतम आंकड़े 2022 के, खनिज से रिलेटेड जो डेटा है 2022 का, एनर्जी स्टैटिस्टिक्स डेटा 2022 का, और अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएँ, भारतीय संस्थाएँ, फसल, रोग, सब्जियाँ, फलों में जो रंग होते हैं, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की बात करें, बीसवीं पशुधन जनगणना की बात करें, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण इसकी हम बात करें, या फिर भारत की नागरिक पंजीकरण प्रणाली सिस्टम की बात करें, या फिर न्यूनतम जो आपका पंजीकरण प्रणाली है एसआरएस रिपोर्ट इसकी बात करें, तो ये चौदह टॉपिक हैं जिनको हम कवर अप करेंगे यहाँ पर। यहाँ पर आने वाले हर एक वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। इसका कारण मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जितना मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा उसके अंदर से ही आपको क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे एग्जामिनेशन में। चौदह मई का जो आपका पेपर है उसके लिहाज से यहाँ पर हम इस सबसे पहले इस वाली पीडीएफ को कवर अप करेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मेरी अप्रोच इस तरीके से नहीं होगी कि जनगणना की जब हम बात करें तो एक ही वीडियो के अंदर सब जनगणना से रिलेटेड डेटा मैं आपको दूँ। ये बिल्कुल आ, सही भी नहीं है मुझे लगता है, क्योंकि आप लोग उतना कंज्यूम नहीं कर पाएंगे, पॉसिबल नहीं है, क्योंकि रोबोट तो है नहीं, आफ्टर ऑल ह्यूमन बीइंग है, ठीक है। तो यहाँ पर उस तरीके से चलेंगे, थोड़ा थोड़ा डेटा सबका लेते हुए चलेंगे, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको कवर अप करते हुए चलेंगे। आप लोगों को करना सिर्फ इतना सा है, पर डे के बेस पे अगर आप चाहें तो इनके नोट्स बना सकते हैं। अदरवाइज जो मैंने आप लोगों से अब तक हर बार बोला है कि अगर आप लोग पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आरओ की तैयारी कर रहे हैं, बीईओ की तैयारी कर रहे हैं, so study for civil services के कंपैरेटिवली दूसरा कोई भी ऑफलाइन ऑनलाइन ऐसा माध्यम नहीं है जिसके थ्रू आप कामयाबी हासिल कर पाएँ, ठीक है। अदरवाइज़ आपको बहुत मेहनत और बहुत सारे सोर्सेज को तलाश करना पड़ेगा, तब कहीं जाकर आपको चीज़ें मिल पाएँ, और वक्त उतना है नहीं। पीसीएस की बात करें तो बमुश्किल पचास दिन बचे हैं, और अब आपको मतलब अगर अभी भी आप चाहते हैं कि आप सफल हों तो आपको तुरंत study for civil services को ज्वाइन करना चाहिए, तभी आपको यहाँ पर सफलता मिल पाएगी। और जो जितना मतलब आपको यहाँ पर बताया जाएगा उस हर एक टॉपिक को कंप्लीट करते हुए चलना है आपको, ठीक है। सो अगर आप चाहें लेटेस्ट ग्रुप में हमारे एंट्री लेना तो इसके लिए आपको सिंपली ये जो नंबर है eight five six four double eight zero five three zero, या फिर आप nine six nine six zero six six zero eight nine या फिर seven five two three eight six double four double five. इन तीनों में से किसी भी नंबर पर आप कॉल करके Gyan sir से बात कर सकते हैं, ठीक है, या फिर हमारी टीम से बात कर सकते हैं एग्जैक्टली कहें तो। तो बात करके आप जो है इन नए लेटेस्ट ग्रुप्स में एंट्री ले सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, जितना आप देर करेंगे उतना ही आप कंपटीशन में पीछे होते जाएंगे। तो सबसे पहला जो हमारा आज का टॉपिक है जिसमें हम बात करेंगे भारत की जनगणना 2011 उसके अंतिम आंकड़ों के बारे में। आप देखिए, ये जो नंबर आप देख रहे हैं, ये नंबर ना तो आपके लिए पॉसिबल है कि आप याद रख पाएँ और ना ही एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। दिया आपको इसलिए यहाँ पर गया है ताकि एक रफ आइडिया आपके पास रहे, ठीक है। अब हम यहाँ पर परसेंटेज में ही बात करेंगे। अगर हम बात करें इंडिया की टोटल पॉपुलेशन के परसेंटेज की, तो उसमें जो ग्रामीण जनसंख्या है, जो रूरल पॉपुलेशन है, वो कितनी है, 68.9। अगर हम पुरुषों की बात करें तो टोटल जो पुरुष हैं 100%, उसमें से ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले जो पुरुषों की प्रतिशतता है या फिर प्रतिशत में उनकी संख्या जो है वो कितनी है, 68.6%। महिलाओं की बात करें तो ग्रामीण भारत में जो महिलाएं रहती हैं वो कितनी हैं आपकी, 69.1% महिलाएं। टोटल जो इंडिया की महिलाएं हैं उसका 69.1% कहाँ पर हैं, गांव में रहती हैं। ये डेटा आपको एज इट इज़ याद रखना है, ठीक है। सबसे पहली चीज़ आपको ये याद रखनी है कि 68.9% ये इंडिया की टोटल आबादी का वो जनसंख्या का प्रतिशत है जो कि गांव में रहता है। मतलब ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है, अड़सठ दशमलव नौ प्रतिशत। सो जैसे ही हमने बात करी कि ग्रामीण जनसंख्या जो है उसका परसेंटेज कितना है, अड़सठ दशमलव नौ, तो आपको एकदम समझ में आ गया होगा कि भैया अगर हमें शहरी का परसेंटेज निकालना है कि कितने आबादी जो है हिंदुस्तान की वो शहरों में रहती है, तो आपको इसको हंड्रेड में से माइनस कर देना है, तो कितना आ जाएगा आपका थर्टी वन पॉइंट वन। ये आपको एज इट इज़ याद रखना है, ठीक है। Sixty eight point nine percent ये कहाँ रहते हैं, जो रूरल एरिया है, और जो अर्बन एरिया है वहाँ पर कितना है आपका thirty one point one percent. Total पुरुषों की जब हम बात करते हैं तो टोटल पुरुषों का अड़सठ दशमलव छः प्रतिशत ये कहाँ पर रहता है आपका, रूरल एरिया में, और इकतीस दशमलव चार प्रतिशत कहाँ पर रहता है, अर्बन एरिया में, यानी कि शहरी इलाकों में। टोटल महिलाओं की बात करें तो उसमें 69.1% जो है ये कहाँ पर रहती हैं औरतें, रूरल में, और 30.9% ये कहाँ पर रहती हैं आपकी अर्बन यानी कि शहरी इलाकों में। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको यहाँ पर ये पता होनी चाहिए कि जो हमारी टोटल पॉपुलेशन है इंडिया की, उसका कितना परसेंट ग्रामीण क्षेत्रों में रहता है, कितना शहरी क्षेत्रों में, कितना जो ग्रामीण क्षेत्रों में जो लोग रहते हैं उसमें पुरुषों की आबादी कितने प्रतिशत है, ठीक है, टोटल पुरुषों की आबादी की हिंदुस्तान की अगर हम बात करें। सो ये डेटा हो गया सबसे पहले। इसके बाद अब हम चलेंगे नेक्स्ट टॉपिक पर।
सो उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, आप बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें study material रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
अगला जो यहाँ पर हमारा टॉपिक रहेगा इसमें हम उत्तर प्रदेश की जनगणना के बारे में बात करेंगे। 2011 के आंकड़े क्या कहते हैं उत्तर प्रदेश की जनसंख्या के बारे में। सो उत्तर प्रदेश की हम बात करें, क्षेत्रफल की दृष्टि से आपको पता है कि चौथे प्लेस पर है। अच्छा, शुरुआत के तीन प्लेस पर कौन-कौन से स्टेट है कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। शुरुआत के तीन प्लेस पर कौन-कौन से राज्य हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से, ये कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की कि वो जनसंख्या की दृष्टि से हिंदुस्तान में उसका कौन सा प्लेस है, तो वो कौन सा है, नंबर वन, सबसे ज़्यादा जनसंख्या यहीं पर है। 2011 की जनगणना में जो क्षेत्र है वो पाँचवा स्थान बताया गया था, लेकिन अभी तेलंगाना जब बन गया तो उसके बाद उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा हो गया है, चौथा हो गया है क्षेत्रफल की दृष्टि से। अच्छा, अब बात करें हम कुल जनसंख्या की। सो कुल जनसंख्या उन्नीस दशमलव नौ आठ करोड़ जो है टोटल पॉपुलेशन है। चीन, भारत, अमेरिका, इंडोनेशिया की जनसंख्या के बाद अगर हम बात करें तो यूपी की जनसंख्या कितनी आ जाएगी आपकी, पाँचवें प्लेस पर आ जाएगी। मतलब अगर दुनिया के ये जो देश हैं जिसमें चीन, भारत, अमेरिका और इंडोनेशिया, इनको जनसंख्या के अकॉर्डिंग अगर हम number one, number two, number three, number four पे रखें, तब उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा आएगा, पाँचवा स्थान आएगा, ठीक है। और भारत में अगर हम बात करें तो सोलह दशमलव इक्यावन प्रतिशत यानी कि एक बटा छठा भाग जो है वो उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का है। पुरुष जनसंख्या की बात करें तो बावन दशमलव अट्ठाईस परसेंट उत्तर प्रदेश की जनसंख्या में पुरुष हैं। महिलाओं की बात करें सैंतालीस दशमलव बहत्तर फीसदी कौन है, महिलाएं हैं, ठीक है। इस चीज़ को यहाँ पर आपको याद रखना है।
इसके बाद अगर हम बात करें टोटल क्षेत्रफल की उत्तर प्रदेश के, सो ये दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है। भारत का जो टोटल क्षेत्रफल है उसका सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल है। अभी मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, उसका आंसर आपको यही मिल गया। सबसे ज़्यादा राजस्थान, फिर एमपी, फिर महाराष्ट्र और फिर यूपी चौथे नंबर पर आता है आकार की दृष्टि से। उच्चतम क्षेत्र अगर हम बात करें, सबसे बड़ा कौन सा क्षेत्र है उत्तर प्रदेश का, तो वो है आपका लखीमपुर खीरी, ठीक है। और सबसे निचला क्षेत्र अगर हम बात करें तो वो कौन सा है आपका, संत रविदास नगर भदोही। ये जो डेटा आपको यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, हर एक डेटा को बहुत इत्मीनान से, शांति के साथ देखते चलिए, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं किसकी, ग्रामीण शहरी जनसंख्या की। सो शहरी जनसंख्या की बात करें तो भारत में कुल मिलाकर दूसरा है। भारत का ग्यारह दशमलव सात नौ फीसदी जो है, और यूपी की बात करें तो यूपी की शहरी जनसंख्या 2001 में, 2001 से 2011 में जो दशकीय वृद्धि रही है, उस दशकीय वृद्धि से कितनी हो गई आपकी ये अट्ठाईस दशमलव आठ दो फीसदी, ठीक है, पर, परसेंट। ग्रामीण जनसंख्या भारत में कुल मिलाकर पहला है और ग्रामीण जनसंख्या के मामले में, और भारत का अट्ठारह दशमलव छः तीन प्रतिशत जो है जनसंख्या जो ग्रामीण वाली है वो उत्तर प्रदेश में रहती है। आगे हम देखें इसमें शीर्ष शहरी जनसंख्या, तो शीर्ष शहरी जनसंख्या की अगर हम बात कर रहे हैं तो शीर्ष शहरी जनसंख्या जो है वो गाज़ियाबाद में, फिर लखनऊ में, फिर कानपुर नगर और फिर आपका आगरा और उसके बाद मेरठ। ये तो बात हो गई नंबर की टर्म्स में, बट अगर परसेंटेज वाइज पूछ लें कि शीर्ष शहरी जनसंख्या प्रतिशत के मामले में, तो सबसे ज़्यादा तो किस में है, गाज़ियाबाद में है जो शहरी जनसंख्या का परसेंटेज है, उसके बाद लखनऊ में, उसके बाद कानपुर नगर में, उसके बाद गौतम बुद्ध नगर और फिर मेरठ, ठीक है। सो ये दोनों डेटा आपको याद रखना है कि जब हम बात कर रहे हैं परसेंटेज के टर्म्स में, तब कौन-कौन से जो ज़िले हैं उनमें सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, और जब हम बात कर रहे हैं किसकी, टोटल नंबर की, तब कौन-कौन से ज़िले हैं, ठीक है। इसके बाद आगे हम बात करें यहाँ पर न्यूनतम शहरी, तो न्यूनतम शहरी ये किस में आ जाएगा आपका, श्रावस्ती, ठीक है। इसके बाद आपका चित्रकूट में उससे ज़्यादा है, कौशाम्बी में उससे ज़्यादा, संत कबीर नगर में उससे ज़्यादा, महाराजगंज में उससे ज़्यादा। और जब हम बात कर रहे हैं न्यूनतम पाँच शहरी जो जनसंख्या है वो परसेंटेज के मामले में, तो श्रावस्ती परसेंटेज में भी कहाँ पर आएगा आपका? सबसे नीचे आएगा, सबसे कम शहरी जनसंख्या कहाँ पर है? श्रावस्ती में। इसके बाद कुशीनगर, उसके बाद जो आपका ये महाराजगंज है, फिर सुल्तानपुर, फिर प्रतापगढ़, ठीक है। तो ये आपको दोनों यहाँ पर याद रखने हैं, परसेंटेज के वाइज भी और जो जन नंबर है उस नंबर के हिसाब से भी। इसके बाद आगे हम बात करें, आगे हम इसमें देखेंगे क्या आपका शीर्ष पाँच जो ग्रामीण जनसंख्या है, ठीक है, तो उसमें आपका इलाहाबाद है, सबसे ज़्यादा ग्रामीण जनसंख्या यहाँ पर है। इसके बाद आजमगढ़ आता है, फिर जौनपुर आता है, फिर सीतापुर, फिर गोरखपुर। जब हम बात करते हैं न्यूनतम पाँच की, वो ज़िले जहाँ पर सबसे कम ग्रामीण जनसंख्या है, तो उसमें गौतम बुद्ध नगर है और उसके बाद महोबा है, फिर हमीरपुर है, फिर चित्रकूट है और फिर बागपत है। तो ये डेटा है जिसमें हमने अभी बात करी हिंदुस्तान की ओवरऑल की, और उसके बाद हमने उत्तर प्रदेश का ये डेटा देखा है जिसमें हमने जनसंख्या के हिसाब से, क्षेत्रफल के हिसाब से और ग्रामीण शहरी जनसंख्या के हिसाब से ज़िलों क्या हमने देखा कि कौन से ज़िले में सबसे ज़्यादा, कौन से ज़िले में उससे कम और परसेंटेज वाइज, ठीक है। सो इस वाले वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम अगले टॉपिक पे चलेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम जनसंख्या के बारे में बात नहीं करेंगे। इस डेटा को कहीं आप नोट करते रहिए। अदरवाइज़ अगर आप एनरोल कराएंगे किसी भी कोर्स में, अगर हम स्पेशली बात करें उत्तर प्रदेश पीसीएस, आरओ और बीईओ में, तब आपको सारी चीज़ें अपने आप मिल ही जाएंगी, कोई आपको इशू नहीं रहेगा, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.